आप जड़ा इन वीडियो और तस्पीरों को देखिए। यह कोई पहली बार नहीं हुआ है। बतादे के सुप्रिम कोट के चिप जस्टिस ने कहा है कि सांती पून तरीके से प्रदर्शन कर रहे लोगों पर किसी भी प्रकार का बल परियोग नहीं होगा। मीडिया में कर रहे आलोचना पर भी लोगों पर कारवाई नहीं की जाएगी। बतादे के सुप्रिम कोट के चिप जस्टिस ने पश्रिम बंगाल सरकार और कुलकता पुलिस को भी कड़ी फटकार लगाई है। उन्होंने कहा है कि डॉक्टर की सुरक्षा रास्ट हीप का मामला है। अस्पतालों में सेक्शिल एब्यूस हीप कई घटनाय हुई है। पहले भी स्वास्त करमचारियों के साथ ऐसी घटनाय घटी है। हम इसे चुप चाप नहीं देख सकते हैं। और हम एक और रेप का इंतजान नहीं कर सकते हैं। इसके अलाव उन्होंने कहा कि डॉक्टर की सुरक्षा के लिए नैस्नल टास्ट फोर्स बनाय जा रहे हैं। कुलकता रेप केस मर्डर में चिप जस्टिस डी वाई चंदर्चूड ने कहा कि हमें डॉक्टर की सुरक्षा की चिंता है। हमने देखा है कि अस्पतालों में डॉक्टर के लिए रेस्ट रूम नहीं होता है। ऐसे हालात में डॉक्टर कैसे काम करेंगे। कैसे उमीद किया जा सकता है कि ऐसे महौल में डॉक्टर काम कर सकते हैं। साथ ही कहा कि पिर्टा के परिवार को बोडी तक नहीं देखने दिया गया। प्रिंस्पल ने इसे सुसाइट बताने की कोसिस की है, देर साम तक F.I.R. दर्ज नहीं की गई है। चिप जस्टिस ने आगे कहा कि अस्पताल में साथ हजार लोग भुश गये थे। उस समय कोलकता पुलिस क्या कर रही थी। अस्पताल का प्रिंस्पल क्या कर रहा था। ये एक बहुत कंभीर वरदात हुई है। बता दे कि कोलकता में हुए मडर केस में कई सवाल उठ रहे है। पहला सवाल तो ये है कि राज के मुख मंत्री ने पहले हुए रेपकान में अलग-अलग तरीके से खारिज करते हुए खुद को उससे बचा लिया था। हस्खली का घटना तो आपको याद ही होगा उन्होंने इस मामली को प्रेम प्रसंग बताया था। इसके बाद और कई मामले भी हुए जिसे लेकर उन्होंने अपने आपको किसी भी तरीके से बचा लिया है। लेकिन इस बार कुलकता रेप केस में उन्होंने एक कथित तौ पे भद्र लोग से जोड़ा है भद्र लोग अब सड़कों पे उतर गए हैं ऐसे में ममता बनर जी के सामने बड़ी चुनौती आखड़ी हुई है इसके अलावा बंगाल पुलिस पर भी कई सवाल उठ रहे हैं वहां की प्रशासन किसका इंतजार कर रही है क्या यह कोई अगातार लोग कैंडल लेकर सड़कों पर निकल रहे हैं इंसाफ की मांग कर रहे हैं लेकिन वहां की पुलिस प्रशासन चुप चाप खड़ी है और सोचने वाली बात तो यह है कि वहां की पुलिस प्रदर्शन कर रहे हैं लोगों पर ही वार कर रही है ऐसे कई सवाल हैं लेकिन जबाब एक भी नहीं। वहीं इस मामले में महिला डॉक्टर की मा ने बड़ा खुलासा किया है जिसमें उन्होंने कहा है कि हमले के कुछ तिन पहले ही उनकी बेटी अस्पताल जाने के बारे में अनिक्छा व्यक्त की थी। माने कहा कि वो कहते थी कि उसे अब RGR जाना पसंद नहीं है लेकिन उन्हें क्या पता था कि उनकी बेटी के साथ कुछ ऐसा हो जाएगा ये मामले में एक और भी कड़ी जूड़ गई है बता दे कि इस मामले में निर्भय की माने भी एक बड़ा वयान दिया है उन्होंने कहा है कि कोलकता मेडिकल कॉलेज में जब लड़किया सुरक्षित नहीं है और उनके साथ ऐसी घटनाय हो रही है तो ये समझा जा सकता है कि देश में महिलाओं की सुरक्षा की स्थिति क्या है उन्होंने पशिम बंगाल की मुख्यमंत्री पर निसाना साथ तेवे कहा कि ममतावनर जी राज की मुख्या है उनके राज में मानावता को सरमसार करने वाली घटना घटी है जिसमें पुलिस की लापरवाही भी साफ दिख रही है बता दे कि इस मामले में कई लोग सामिल होते जा रहे हैं वैसे आपको क्या लगता है इस मामले को लेकर हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं